हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel YCP English Mantra में। गाइस, कभी-कभी हमें अपने डे टू डे लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलने होते हैं, जैसे वो तारीफ के लायक है, राजू परीक्षा पास करने के लायक नहीं था, मैं तुम्हारे काबिल हूँ। तो जब कभी बोलने होते हैं आपको ऐसे सेंटेंसेस जहाँ पर कहा जाए लायक होना या काबिल होना, तो वहाँ पर हम यूज करते हैं Worthy of. इसका हिंदी मीनिंग है लायक होना या फिर आप कह सकते हैं काबिल होना। तो आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा, इसके बाद लिखेंगे Worthy of, इसके बाद आएगा वर्ब का फोर्थ फॉर्म या फिर नाउन आएगा या फिर प्रोनाउन आएगा और लास्ट में अदर वर्ड आएगा। गाइस, यहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब है वो हमारा सेंटेंस में टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। Now the first one is, वो तारीफ के लायक है। He is worthy of praise, he is worthy of praise. Now the next one is, तुम बोलने के लायक नहीं हो। You are not worthy of speaking, you are not worthy of speaking. Guys, यहाँ पर मेन वर्ब आया है इसलिए हमने यहाँ पर वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज किया है। Now the next one is, Raju परीक्षा पास करने के लायक नहीं था। Raju was not worthy of passing the exam, Raju was not worthy of passing the exam. Now the next one is, मैं तुम्हारे काबिल हूँ। I am worthy of you, I am worthy of you. Now the last one is, उनके प्रयास आपकी मदद के लायक है। Their efforts are worthy of your support, their efforts are worthy of your support. That's it friends, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो ये करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, यह कमरा मेरे लायक नहीं है। तो गाइस, इस सेंटेंस का इंग्लिश क्या होगा आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing.